Good morning children, how are you? I hope all of you are fine. You do well of your first PA1 exam. ठीक है? आपने बहुत अच्छा किया है. पर मेरे एक शिकाइद है. है ना? कोई भी बच्छा अच्छा से नहीं लिखा है. है ना? Good handwriting में लिखना है. और आपको खूद लिखना है. कोई किसी किसी का तो ममी पापा ने लिख कर दिया है. कोई बात नहीं. पर इस पर हपियरली एंसर में आपको खूद लिखना है. ठीक है बच्छों? ठेंक यू. और क्योंकि आप घर में पढ़ाय किया हो. किसी किसी पुछाता. ना? स्पेलिंग पुछाता. अपने आंसर दिया है. Very good. जिसको जिसको मैं अभी पुछूँगी. सब बचलों मुझे आंसर देना है. Okay? So, आज मैं आपको पढ़ाऊंगी मेरे छुटे-चुटे-चुटे नन्हासा प्यारासा एंजल. क्लास वान के एंजल लो. आप देखो. आज आपको पढ़ाऊंगी क्लास वान का है. सब्चेक्ट है. इंग्लिश ग्रामार. जो आपके पास ये वाली बुख है. है ना? गाम में गुंकर आया है. आपना बुख को लो. अपना बुख को लो. ये है. इंग्लिश ग्रामार बुख. आज लेसन नमबर हम फोल लेसन को बाद में पढ़ेंगे. आज आप पढ़ेंगे लेसन नमबर फाईट. टॉपीक हे प्रॉनाउंस. इसको हम बहुते है. प्रो. पि-र-ो. प्रो.न-ो-व-न-不對. नााMAN्स. प्रो-नायूंस का मूतला क्या होते है? शडडअ. हिंदी में इसको बहुते है. शडड नाउन के बड़े में हमने पढ़ा था यह था है आपको हाँ नाउन क्या होता है नाउन होता है नाउन का मतलब क्या होता है नाम नेम आफ़ फ्लावर्स फ्लावर का नाम नेम आफ़ फ्रूर्स फ्रूर्स का नाम नेम आफ़ पर्सिंग कोई बेक्टिक नाम होता है नेम आफ प्रोनाउंस का मतलब होता है शर्बनाम, प्रोनाउंस का मतलब होता है शर्बनाम, शर्बनाम किसे कहते हैं, हमाँ पढ़ेंगे, अब बोर्ण को दिखो और मेरे साँ पड़ो, शर्बनाम किसे के शर्बनाम किसे शर्बनाम, प्रोनाउंस का मतलब होता है, is a word U-S-E-D used I-N-S-T-E-A-D instead I-N-E-N-S-T-E-A-D instead instead O-F-O-F-A-N-O-U-N noun a pronoun read with me once again a pronoun is a word used instead of a noun मतला क्या है? मैं मतलत में नहीं जानती हाँ मैं बता रहूं आपको अब प्रोनाउन एक शर्थ नाम होता है is a word एक शर्थ होता है used हाँ उसको इस्तेवाम करती है और बैभार करती है instead of a noun जहाँ पर नाम होता है उस जगा के उपर हाँ use करते है ठीके? इसका मतला क्या होता है? नाउन को हम हमेशा और बार बार रिपीटेडली बार बार रिपीटेडली हाँ इस्तेमाल नहीं करता है उस सूटने में थोड़ा सा क्या लगता है? अजीब सलागे जैसे हम बोलेंगे कब्यांग्ष इस गुड़ बाय कब्यांग्ष रिप्स इन क्लास फर्स कब्यांग्ष इट डाल और चावल कब्यांग्ष वेर यलो टिशर तो हम हमेशा क्या क्या है? कब्यांग्ष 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 यूज करें तो instead of कब्यांग्ष कब्यांग्ष इख नाउन नहीं नेम अब को परसें इस कब्यांग्ष के बदले में instead of कब्यांग्ष कब्यांग्ष के बदले में we are using pronouns हम उसकते हे फ्रोनावन को और उसको हम बोलते हे शर्ड नम उसको हम क्या बोलते हे शर्ड नम लाइ कभ्याक्ष इस एक गुड़ बोई गभ्याक्ष एक अच्छा बच्चा है He reads in class first, वो class first में पढ़ता है He loves to eat dal and chowel, वो dal and chowel खने में अच्छा लगदा है He loves to wear yellow color t-shirt, वो अपना yellow color का t-shirt पढ़ने में बहुत पसंद कते है तो instead of kavyaanj we are using he, हमने क्या use किया है, हम एक ही बाद kavyaanj use किया है और उसके बाद हमने he use किया है, तो he is the pronoun So look at the board once again, so example is h-a-r-s-h, harsh, harsh is a boy, harsh एक लड़का है He reads in class first, कौन पढ़ता है, he हम use किया है, तो he is a pronoun He is a pronoun, किसके बाद में हम use किया है, instead of harsh, क्योंकि यह harsh जो है, यह ही समझा रहे है ठीके, तो he is a pronoun, he loves to eat mango, ओ mango खाने में बहुत पसंगा थे, क्यों? क्यों mango खाने में बहुत पसंगा थे? Yes, harsh, तो I am not using harsh, instead of harsh, I am using he, I am using he, so he is a pronoun, he is a pronoun Like, one more example I am giving to you and you will be understanding, okay Example क्या है? Ram is a boy, okay Ram loves to eat chocolate तो तो हमने इदर, Ram is a boy, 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 Ram loves to eat chocolate Ram चोकलेट थाने में पसंगा थे, Ram lives in माकली Ram कहां पर रहते है? माकली में रहते है, Ram Ram Have two brothers Brothers, तो किसका दूब है? Ram तो हमने क्या किया हिदर? Ram, Ram, Ram use किया है, बार बार ना? So, repeatedly हम यूज करें, Ram is a good word, Ram loves to eat chocolate, Ram lives in माकली, Ram loves, Ram has two brothers तो ये, instead of Ram, Ram को हम repeatedly ना पोलके, हम इदर यूज करेंगे क्या यूज करेंगे? He Ram के बदले में हम क्या यूज करेंगे इदर? He He is a pronoun, instead of Ram, we are using he He is a pronoun, he loves to eat chocolate Then, he He lives in माकली, ओ माकली में रहता है So, instead of Ram here, we are using he He has two So, have अगर लागा है कि इदर हो जाएगा Has He has two brothers Okay? So, instead of Ram, we are using he word He is a word So, इदर बला है, pronoun is a word So, he is a, he is a word So, we are using he, he So, he is the pronoun He is a pronoun So, I hope you understand what is called pronoun आप अपको समझ माया, pronoun किसे कहते है So, once again, repeat me A pronoun is a word Used instead of a noun So, pronoun एक शब्द है, word शब्द है, जो हम noun के बदले में Repeat नहीं करते है, noun को और हम उसके बदले में इस word को use करते है So, children, ना वपेन नोगो Lesson नमर 5 Okay? Lesson नमर 5 So, here it is written This is a This is a Jane Jane She is a girl She is a girl This is a Peter He is a boy These are Jane and Peter They are students These are cow and goat They are animals This is a Jane's father He is a doctor This is a Sonia's parrot It is a bird So, in the above sentences She, He, They and It are used as pronouns What we have used to do is Jenny के बदले में हमने She used किया है So, She is a pronoun Peter के बदले में Instead of Peter We are using He हमने He used किया है He is a pronoun These के बदले में These के बदले में हमने They use किया है So, They is a pronoun These are cow ये cow के बदले में हमने They use किया है So, They is a pronoun And Jenny's father Jenny's का father Father के instead of father Father के बदले में हमने He use किया है So, He is a pronoun And Parrot Parrot के बदले में हमने It use किया है So, ये सब होता है Pronoun ठीक है तो आप इसको घर में पढ़ना बहुत इजी है तो आपको समाझ में आ गया So, Apple tastes sweet I love to I love to eat apples Apples taste sweet I love to eat them तो ये apples के बदले में हमने Them use किया है My dog's name is Tommy Today, Tommy is a faithful My dog's name is Tommy It is a very faithful ये Tommy के बदले में हमने It use किया है Then Jasmine is a very naughty Okay And all dislike Jasmine इसको हम प्रोनाम कैसे यूश करेंगे Jasmine is a very naughty All dislike her So, instead of Jasmine We are using her Okay So, her is a pronoun Lata is a singer Lata sings swell So, ये दो लत्य के बदे में दो लत्य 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 लिखा है और she is a pronoun She sings well Pramod respects elders Everybody like Pramod Pramod respects elders Everybody likes him Instead of Pramod, ये Pramod के बदले में हमने him यूश किया है So, him is a pronoun Hari is a student Hari is absent Hari is sick Hari is a student He is sick Instead of Hari We are using he So, he is a pronoun So, ही आहमने Pronoun क्या क्या होता है? Pronoun होता है Pronoun क्या क्या होता है? He Okay, he She Eat Her Are Him They Okay? Them Them We use होता है कभी कभी Okay? So, ये सब शब्च जो होता है Word जो होता है ये प्रोनाउन होता है So, I hope you understand And you watch the video And next We will do the exercise Thank you What? I'll do the exercise So, I will do the exercise